भक्तों धन की देवी माता लक्ष्मी जी के आशिरवाद से 31 अक्टूबर 2014 दिन गुरुवार दीपावली के दिन बना है दुरलब माह शुभ संयोग महा लक्ष्मी योग 12 राशियों में से 4 राशियां होंगी माला माल भक्तों आपको बता दें माता लक्ष्मी के आशिरवाद से इस बार 31 अक्टूबर 2014 दिन गुरुवार को दीपावली के दिन महा लक्ष्मी योग दुरलब संयोग बनने से 12 राशियों में से 4 राशियों की किस्मत चमकने वाली है यू कहें कि स्वयम धन की देवी माता लक्ष्मी अब इन 4 राशिय वालों के घर पधार रही है दीपावली के दिन इन 4 राशिय वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कस्ट मिटने वाले हैं यू कहें कि इन 4 राशिय वालों की लौट्री लगने वाली है करोड़ पती के दिन दोस्तों कौन कौन सी वह चार खुश नसीब और भाग्यशाली हैं। राशियां हैं जिन पर माता लक्ष्मी इस बार दीपा वली पर सबसे अधिक महरबान होने वाली है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको उन्हीं चार भाग्यशाली राशियों के बारे में विस् पच्चे भक्त वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी अवश्य लिखें जिससे माता लक्ष्मी जी का आशीरवाद आपको प्राप्त हो सकें। और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर जरूर करें जिससे और लोग भी इस वीडियो के मा अवित्रपावन धन्तेरस से शुरू होकर भाई दूज के दिन संपन्न होता है। यह पांच दिवसिय त्योहार हैं जिसमें धन्तेरस, छोटी दीवाली, दीवाली, गोवर्धन, पूजा और भाई दूज जैसे त्योहार मनाये जाते हैं। इस साल धन्तेरस का त्योहार 2024 को धन 13 का त्योहार मनाया जाएगा। दिवाली हमेशा कार्तिक अमावस्या की रात्री के समय मनाई जाती है। दिपोत्सव हमेशा रात में ही किया जाता है। इस साल कार्तिक अमावस्या 31 अक्टूबर को दिन में 2 बच कर 40 मिनट से लग रही है। दीपावली के त्योहार मे एक नवंबर की रात्र को अमावस्यातिति समाप्त हो जाएगी, साथ ही इसमें उदयातिति की मान्यता नहीं होती, इसलिए इस साल दीपावली 31 अक्टूबर को मनाई जाएगी, जैसा कि आपको मालूम होगा कि हिंदू धर्म का सबसे बड़ा त्योहार दीपावली है, इस सा कार्तिक मास की अमावस्या को मनाई जाने वाली दीपावली के दिन, धन की देवी माता लक्ष्मी का विशेश पूजन किया जाता है। जैसा कि हिंदु धर्म में महाकाव्य रामायन में वर्नित है कि यह वह दिन है जब भगवान राम देवी सीता और भगवान लक्ष्मन 14 साल जंगल में बिताने के बाद अयोध्या में लोटे थे। बहुत ही विशेश फलदाई माना गया है। 16 मिनट के बीच है। वहीं निशीत काल में पूजा करने का शुभ महूट रात 11 बचकर 49 मिनट से देर रात 12 बचकर 31 मिनट तक है। इस समय आप माता लक्ष्मी की विधिविधान से पूजा करें। साथ में भगवान गणेश जी की विधिविधान से पूजा करें। समस्त मनो कामनाएं आपकी पूर्ण हो जाएंगी। यूँ कहें कि इस बार जो माता लक्ष्मी है वह बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली है। समस्त मनो कामनाओं को पूर्ण करने वाली है। दोनों हाथों से धन की वर्षा करेंगी। यह मान लें आप हाथों हाथ मनो कामनाएं पूर्ण होंगी। शुभ मुहूर्त में ही पूजा करें जो कि हमने आपको इसमें बताया है। इस वीडियो के माध्यम से 33 अक्टूबर की शाम को 5 बच कर 36 मिनट से शाम 6 बच कर 16 मिनट के बीच तक माता लक्ष्मी जी की पूजा का समय रहेगा। इसे लिख कर रख लें। दोस्तों बात कर ले यूँ कहें कि स्वयम विधाता भी नहीं रोक पाएंगे इन चार राशे वालों को करोड़ पती बनने से माला माल बनने से। अब दोस्तों जिन खुश नसीब और भाग्यशाली चार राशियों के बारे में हम बात रहे हैं। उन चार खुश नसीब और भाग्यशाली राशी है, वह राशी है, मेश राशी है। मेश राशी वालों को बता दें। इस बार माता लक्ष्मी का आशीरवाद दीवाली के दिन बन रहे हैं। शुभसंयोग महालक्ष्मी योग में मेश राशी वालों की किसमत चमक जाएगी। इनके घर खुशी का माहौल घर में लगातार बनी रहेगी और आपके घर परिवार की हर प्रकार की समस्याएं दूर होंगी। माता-लक्षमी की कृपा से मेश-राशिवालों को आपको चारों तरफ से धन लाब होगा। व्यापारी लोगों को धन लाब के योग बन रहे हैं। धार्मिक कार्य आपके घर परिवार में संपन्न हो सकते हैं। नए कार्य को करने के लिए यह समय आपके लिए अनुकूल है। जो भी आप नए कार्य का शुभारंभ करेंगे, उसमें आपको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी। इस दिवाली में बन रहे महालक्ष्मी यो मेश राश्य वालों इस दिवाली आपके लिए बन रहे हैं। माता लक्ष्मी की क्रिपा से आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत होगी, मेश राश्य वालों को हर कार्य में सफलता मिलेगी। साथ ही साथ नौकरी में प्रमोशन से धन लाब हो सकता है। कहना गलत नहीं होगा मेश राशिवाले, यदि माता लक्षमी के आशीरवाद से आपके लिए अत्यंत लाबकारी और बहुत ही भाग्यशाली साबित होने वाली है, चारों तरफ से आपको लाब ही लाब मिलने वाला है, दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशिय है वह राशिय है कन्या राशिय जी हाँ दोस्तों, कन्या राशिवालों को बता दे, माता लक्षमी की जबरदस्त क्रिपा आपके उपर इस दिवाली पर रही है, जिससे आपके जीवन में खुशियों की बहार आने वाली है कन्या, राशिवालों आपको बता दे, इस दिवाली महान शुभ संयोग से माता दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। माता लक्षमी की कृपा से व्यापार के क्षेत्र में किये गए प्रयास आपके लिए अधिकतर सफल रहेंगे। साथ ही साथ नौकरी की दशा में चल रहा प्रयास जल्द ही सफल हो जाएगा। माता लक्षमी की कृपा से नौकरी प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं। यदि आप नौकरी करते हैं, तो नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृध्ध के भी योग रहेंगे। पहावना बन रही है और आपके द्वारा किये गए सभी प्रयास बहुत ही आसानी से सफल हो जाएंगे। आप बड़ी से बड़ी मुश्किलों का समाधान निकाल लेंगे। कन्या राशेवालों, आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। इस दीवाली में धन की देवी माता लक्ष्मी दोनों हाथों से धन की वर्षा करने वाली है। धन प्राप्ति के अनेक योग कन्या राशेवालों आपके लिए बन रहे हैं। यह दिवाली आपके जीवन में चार चांद लगने वाले हैं। आप दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेंगे। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं। समय को अपने हाथ से न जाने दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली खुश नसीब और भाग्यशाली राशियां आती है। दोस्तों वह राश्य है, तुला राश्य है। दोस्तों तुला राश्य वालों को बता दें कि धन की देवी माता लक्ष्मी इस दीवाली आपके उपर बेहत प्रसन्न है। आपके उपर अपनी अपार क्रिपा द्रिष्टी बरसाने वाली है, जिसकी वजह से तुला राश्य वालों आपके जीवन में आने वाली धन संबंधित सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी। आप अपने कार्यक्षेत्र में अपार सफलता प्राप्त करेंगे। चारों तरफ से आपको धन-प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। माता लक्षमी की क्रिपा से धन कमाने के मार्ग में आने वाली सभी बाधाएं दूर होंगी। आप अपने कार्यक्षेत्र में तेजी से आगे बढ़ेंगे। आपने अपने जीवन में जो सोचा भी नहीं इतना आपको इससे लाब होने वाला है। आपके जीवन में चारों तरफ से पैसों का आगमन होगा। आए के नैस रोत आपको प्राप्त होंगे। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों की आए में वृद्ध होने के साथ साथ पदोन्नती होने की भी पूरी संभावना है। लक्ष्मी की क्रिपा तुला राशिवालों इस दीवाली आपके उपर विशेश रूप से पढ़ रही है। व्यापार के क्षेत्र में अचानक आपको लाब होगा। आकस्मिक धन लाब के जबरदस्त योग बन रहे हैं। महा लक्ष्मी जी की क्रिपा से आपके जीवन में अब अपार खुशियां। साथ ही साथ यदि आप कोई व्यापार को शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना आपकी अवश्य सफल होगी। व्यापार में आपको सफलता प्राप्त होगी। कहना गलत नहीं होगा। इस समय जिस भी कार्य में आप हाथ ड तुल्ला राशिवाले माता लक्ष्मी की कृपा से इस समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से न जाने दें जो अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशी आती है। दोस्तों, वराशी कुम्भ राशी है दोस्तों, कुम्भ राशी वालों को बता दें, धन की देवी माता लक्ष्मी आपके ऊपर इस दिवाली सबसे अधिक महरबान रहने वाली है। आपके ऊपर लगातार माता लक्ष्मी की विशेश कृपा दृष्टी बनी रहेगी, जिसकी वजह से आप जो भी कार्य करेंगे, उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। आप अपने सभी कष्टों से मुक्ति पाने में भी काम्याब रहेंगे। आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। माता लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिती कुम्भ राशिवालों मजबूत बनेगी। व्या योजना बना रहे हैं तो यह योजना सफल होगी। आप नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं। इसके प्रबल योग बन रहे हैं और कुम्भ राशिवालों कहना गलत नहीं होगा। माता लक्ष्मी की कृपा से इस दीवाली आपको चारों तरफ से धन लाभ प्राप्ति के अ समय का भरपूर लाभ उठाएं और इस मौके को अपने हाथ से न जाने दें। तो दोस्तों ये थी वो खुश नसीब और भाग्यशाली चार राशियां जो कि इस दिवाली में माता लक्ष्मी के आशीरवाद से धन से मालामाल होने वाली है। इन चार राशिवालों को माता लक्ष्मी का आशीरवाद इस दिवाली में अनेकों प्रकार के धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है। जिससे अब इन चार राशिवालों का जीवन बदल जाएगा।